नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास oppo a16 है तो lock screen पे जो आपका मैसेज आता है उसमें जो डिटेल्स आता है उसको कैसे हाइड कर सकते हैं। यानी कि आपने पेटीएम का या किसी भी चीज़ का ओटीपी सेंड किया, lock screen पे मैसेज दिख रहा है पेटीएम से आया हुआ है और उसके नीचे आपको ओटीपी वगैरह भी दिख जाता है, तो फिर lock screen पे ये सारी चीज़ें अगर दिख जाती है तो आपको दिक्कत हो जाती है। तो जो डिटेल्स होता है, यानी कि lock screen पे मैसेज तो आएगा बट उसका जो डिटेल्स होता है वो हाइड हो जाए, मतलब सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को आप किस तरह से हाइड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको चले जाना है मैसेज पे, और मैसेज पे जब जाओगे तो कुछ इस टाइप का मैसेज बॉक्स आपका खुल जाएगा। मैं वापस से दिखा देता हूँ। इसके बाद थ्री डॉट पे जाओगे, इसके बाद सेटिंग पे जाओगे, इसके बाद notification पे जाओगे, और notification पे जाओगे ना तो आपको देखो अब यहाँ पे दो ऑप्शन होता है कि किस तरह का, का मतलब मैसेज का डिटेल्स आप हाइड करना चाहते हो। जनरली एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है ये ये वाला। तो ये वाला जब आप चेक मार्क कर दोगे ये बैच के नीचे, तो ये हर तरह का, जैसे इनकमिंग मैसेजेज आएगा या फिर सर्विस मैसेज आएगा, तो सिर्फ ये शो करेगा कि सेंडर ये है, यानी कि यहाँ से मैसेज आया हुआ है, आपके पास एक मैसेज आया हुआ है, उसमें क्या आया है उसका डिटेल शो नहीं करेगा। ये सभी तरह के मैसेजेस के लिए, चाहे सर्विस मैसेज हो या फिर आपका personal मैसेज हो, ओटीपी वाला मैसेज हो। लेकिन अगर आप चाहते हो तो यहाँ पे इनकमिंग मैसेजेस के लिए भी सिर्फ कर सकते हो, यानी कि जो आपका personal मैसेज आएगा उसके लिए आप कर सकते हो। बाकी जो अदर नोटिफिकेशंस होते हैं, जो बाकी के नोटिफिकेशंस होते हैं उसके लिए आप यहाँ पे रहने दे सकते हो या इसके लिए भी कर सकते हो। तो दोनों के लिए कर सकते हो बारी बारी से, आप सोच लो, या फिर आप यहाँ पे कर दोगे ना तो ऑटोमेटिक दोनों पे अप्लाई हो जाएगा, है ना। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।